अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Sixth Right, जो कि है बच्चों के पढ़ने के हकूक़ और बच्चों को क्यों पढ़ना चाहिए और ये हक उन तक कैसे पहुंचाना चाहिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उस राइट का नाम क्या है। उस राइट का नाम है supportive reading environments with knowledgeable literacy partners. तो सबसे पहले हमने ये देखना है कि वो नॉलेजेबल लिटरेसी पार्टनर कौन होते हैं जो कि हमारे स्कूल्स में, घरों में और हमारी सोसाइटी में जो सर्विसेज अवेलेबल हैं वहाँ हमें मिल सकते हैं। सबसे पहले पार्टनर हमारी अपनी फैमिलीज़ हैं, as a parents, as a siblings, as a cousins. हम जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट लिटरेसी पार्टनर हैं अपने बच्चों में रीडिंग स्किल्स डेवलप करने के लिए, रीडिंग एप्टीट्यूड डेवलप करने के लिए। केयर गिवर्स हैं जो घरों में मौजूद होते हैं। फॉर एग्जांपल कोई ट्यूटर्स आते हैं आपके घर में जो आपके बच्चों को सपोर्ट करने के लिए लोग मौजूद होते हैं, वो तमाम केयर गिवर्स हैं। पेरेंट्स के अलावा जितने लोग होते हैं वो केयर गिवर्स ही कहलाते हैं और वो भी बच्चों की लिटरेसी स्किल्स और रीडिंग स्किल्स को डेवलप करने में मदद करते हैं। डे केयर स्टाफ हो सकता है, अगर बच्चे बहुत छोटे हैं, डे केयर में हैं, प्री स्कूल में प्री स्कूल के टीचर्स हो सकते हैं और क्लासरूम टीचर्स हो सकते हैं जब हम प्री स्कूल से बाहर निकल आते हैं। और स्कूल और पब्लिक लाइब्रेरी में मौजूद जो अमला होता है वो ट्रेंड अमला होता है और they are actually a very very good literacy partners. इनका मकसद क्या है? जब ये तमाम लिटरेसी पार्टनर अगर अपनी एफर्ट्स को कंबाइन करें और एक दूसरे को सपोर्ट करें, बच्चों को आइडेंटिफाई करके उनकी रीडिंग स्किल्स को डेवलप करने के लिए, तो वो एक्चुअली अपना बहुत ही वैल्यूएबल एक्सपर्टीज़ बच्चों को प्रोवाइड करते हैं, अपना वैल्यूएबल टाइम बच्चों को देते हैं और वो रिसोर्सेज उन बच्चों से शेयर करते हैं ताकि बच्चों के अंदर लाइफ लॉन्ग रीडिंग हैबिट्स जो हैं वो डेवलप हो सकें। बच्चों को नॉलेजेबल लिटरेसी पार्टनर्स के साथ पढ़ने की ज़रूरत इसलिए होती है कि जो हमारे नॉलेजेबल लिटरेसी पार्टनर्स हैं वो यूज़ कर सकते हैं अपनी एक्सपर्टीज़ को, अपनी एनर्जीज़ को और अपने एंथुजियाज़म को, स्पेशली किन चीज़ों के लिए जहाँ बच्चे रीडिंग करने से झिझक रहे होते हैं या जो बैरियर्स होते हैं बच्चों के रीडिंग के तरफ आने के लिए उसको दूर करने के लिए। अब वो बच्चों को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं बुनियादी तौर पर, ताकि बच्चे जो हैं ना सिर्फ रीडिंग करना सीखें बल्कि they love to read. Another important thing जो नॉलेजेबल लिटरेसी पार्टनर्स कर सकते हैं, they actually provide their own resources. अब उन बच्चों को वो प्रोवाइड करते हैं, उनके पास जो किताबें हैं, उनके पास जो डिजिटल रिसोर्सेज हैं, उनके पास जो कार्टून्स हैं, तो that's how they actually provide a supporting environment. They actually also help children learn how to make meaning from the text. कैसे? आ, वो बच्चों को पिक्टोरियल बुक्स दिखाते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं, उन पर सवालात पूछ सकते हैं, उनसे डिफरेंट किस्म की वोकैबुलरी शेयर कर सकते हैं और एक ऑथेंटिक डिस्कशन टाइम उनके साथ इंगेजमेंट जो है वो अपनी बनाते हैं ताकि बच्चे उसमें अच्छी तरीके से अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। सो स्टडीज़ ये बताती हैं कि बच्चे अच्छे रीडर्स बन सकते हैं अगर कोई अच्छा पढ़ने वाला और नॉलेजेबल पर्सन उनके साथ उन किताबों को रीड आउट करे और उनके साथ उनकी डिस्कशन करे। तो हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट दो स्टेक होल्डर्स आते हैं आज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कोलैबोरेटर्स भी हैं हमारी सोसाइटी में। नंबर वन हमारे पास हैं लाइब्रेरीज़ और उसमें मौजूद लाइब्रेरियंस। लाइब्रेरियंस के पास एक एक्सेप्शनल नॉलेज होता है किताबों के बारे में, स्पेशली उन किताबों के बारे में जो मुख्तलिफ़ एज के बच्चों को हम देते हैं। तो जब वो कोलैबोरेट करते हैं टीचर्स के साथ या किसी और सोशल सर्विसेज एजेंसीज़ के साथ जो अर्ली चाइल्डहुड में बच्चों की रीडिंग को सपोर्ट कर रहे हों, तो they are actually a very very good resource for collaboration and support. Number two, वो क्या कर सकते हैं, वो इनवाइट कर सकते हैं रीडर्स को, चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो एडल्ट हैं, चाहे वो एजुकेटर्स हैं, चाहे वो कोई और सोशल सर्विस एजेंसीज़ के एन जी ओज़ के लोग हैं जो बच्चों को आउट ऑफ द वे जाके उनकी रीडिंग स्किल्स में सपोर्ट कर रहे हैं और उनके साथ शेयर कर सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म की किताबें, चाहे वो पोइट्री की हों, चाहे वो डिफरेंट जॉनरास की हों। तो this this way they will actually sharing their own resources and informing the community member what kind of resources their libraries have in fact. Uh, उसके अलावा फैमिलीज़ का और केयर गिवर्स का, चाहे वो प्री स्कूल्स में हैं, चाहे डे केयर सेंटर में हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि वो बच्चों को सपोर्ट करें uh, कि वो उन्हें लाइब्रेरी लेके जाएं और वो जो बुक मोबाइल सर्विसेज अगर उनके इर्द गिर्द अवेलेबल हैं कम्युनिटीज़ में, तो उनके एक्सेस मुमकिन बनाएं बच्चों तक। बच्चे जो हैं एक वैरायटी ऑफ टेक्स्ट को एक्सेस कर सकते हैं जब लाइब्रेरीज़ उनके पास अवेलेबल होती हैं और उनको इस चीज़ का एहसास होता है रीडिंग से कि ये जो पब्लिक लाइब्रेरीज़ हैं या प्राइवेट लाइब्रेरीज़ हैं या स्कूल लाइब्रेरीज़ हैं या मोबाइल लाइब्रेरीज़ हैं, they are important because reading is important. Classroom teacher, second most important stakeholder stakeholder, ये हमारे साथ क्या कर सकते हैं, ये कैसे कोलैबोरेटिव अलाई का हिस्सा बन सकते हैं। दे आर इन फैक्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि टीचर्स को रीडिंग को सपोर्ट करने के लिए खुद रीडिंग करना ज़रूरी है। So they need to read out books so that वो अंडरस्टैंड कर सकें जो उनकी क्लास में बच्चे हैं उनकी क्या नीड है, उनकी क्या एज रिक्वायरमेंट है और वो उसके मुताबिक उनके लिए अच्छी रीडिंग चॉइसेस और किताबें और रिसोर्सेज ला के उनको दे सकें। आ, उनकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का जब हम बच्चों को रीडिंग करा रहे होते हैं, टीचर्स का मेन फोकस सिर्फ स्किल डेवलपमेंट पे नहीं होना चाहिए, इस चीज़ पे भी होना चाहिए कि बच्चे उस रीडिंग को एंजॉय करें और उसके साथ अपना कनेक्शन डेवलप करें। So they need to develop this kind of environment in the classroom. So important चीज़ ये है कि टीचर्स को खुद भी ये पता होना चाहिए कि जो रीडिंग है वो बच्चों के अंदर क्या चीज़ें डेवलप कर रही है, उनकी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, उनकी एस्थेटिक डेवलपमेंट के लिए, उनकी क्रिएटिकल क्रिटिकल और क्रिएटिव जो डेवलपमेंट है, थिंकिंग प्रोसेस है, उसके लिए रीडिंग कितनी इंपॉर्टेंट है और उस हिसाब से वो अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को डिज़ाइन करें, make it more creative, make it more enjoyable. और इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि टीचर्स के पास रिसोर्सेज का होना बहुत ज़रूरी है, उनके पास एक्सेस किताबों का होना, वैरायटी ऑफ किताबों का होना, लाइब्रेरीज तक एक्सेस होना और उनकी क्लासरूम में किताबों का मौजूद होना और डिजिटल रिसोर्सेज का मौजूद होना बहुत ही ज़रूरी है।